जब साली नहीं आई जीजा के जासे में तो जीजा ने रचा बड़ा शड्यंत्र और साली पर करा दिया एसिड अटाग ऐसा ही कुछ हुआ था जालौन में यहां 21 सितंबर को कोच के लाजपत नगर में एक युगती पर दो नकाब पोश अपाचे बाइक सवारों ने एसिड फेक दिया था इस मामले में लड़की के पिता ने अग्यात लोगों के खिलाफ मामला तरजगराया था जिसका खुलासा करने के लिए छेटी में गठित की ग साथ ही CCTV फोटेज की मदद से लोगों की पहचान करने का प्रयास किया था इस मामले में पुलिस टीम को बड़ी काम्याबी मिली है पुलिस ने इस वारदार को अंजाम देने वाले लड़की के जीजा पंकच उर्फप्रेम नारायन निवासी नारायन पुर जिला और एया को गिरफतार किया है पुलिस अधीक शक ने आज एसिड अटाक का खुलासा करते हुए बताया की लड़की के जीजा ने एसिड अटाक के लिए 7 लाख की सुपारी दी थी और CCTV की मदद से पंकच अपनी साली पर नज़र रखता था साथ ही वारदात को भी उसने बैठे बैठे CCTV में लाइव देखा था इस वारदात को अंजाम देने में आठ अभियुक्त शामिल थे जिन में से चार की गिरफतारी हो गई है बाकी की गिरफतारी भी जल्द कर ली जाएगी मास्टर माइंड है वो लड़की का जीजा है उसका नाम पंका जो प्रेम नारायन है और यह रहने वाला और यह का है यह लड़की के साथ वैर रखता था और कुछ कारणों से उससे चिढ़ा हुआ था और उस पर इसने अटैक की प्लानिंग एक महिना पहले ही स्टार्ट कर जो इसने संपर्क किया उसके लिए इन्होंने और रहिया से स्टार्ट की मीटिंग उसके बाद बार बाल कूछ में आके रिकी भी की और उसके बाद प्लानिंग करके इस लोगोंने घटना के अंजाम देने वाले यह जो पुटेज में आपने अपने दो वेक्तियों को अजय को मुख वजए जयसा कि मेंने बगाया कि यह अपनी साली पत गल्लत निगाह रखता था और उसके रोक तोक लगाने के चक्कर में और उससे भी कुछ अन्य गलत लाब लेने के चकर में पढ़ा रहता था जब लड़की ने मना किया तो इसने खुन्नस में आके उसके लेवान से इसको डिनाई किया तो इसको इसने प्रतिश्था कभी सेमनालिया और इसने फ्रतिपे एसे फिक्वालिया